दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि जब भी आप एक नया घर बनाते हैं या फिर किसी दुकान को रेंट पे लेते हैं, चाहे आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हो या, या फिर शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हो, तो आपको एक बिजली का कनेक्शन लेना जरूरी होता है। अगर आप बिजली का कनेक्शन नहीं लेते हैं तो आप अपने दुकान या घर में बिजली का यूज नहीं कर सकते हैं, ये इलीगल होता है, ये तो आपको पता ही होगा। दोस्तों, बिजली का कनेक्शन लेने के लिए आपको एक ऑनलाइन करने का जरूरत पड़ता है। अब बिना ऑनलाइन किए बिजली का कनेक्शन नहीं ले सकते हैं। दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में मैं इसी टॉपिक के बारे में बताने वाला हूँ कि आप घर बैठे बिजली का कनेक्शन के लिए ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड आपको डिटेल में समझाते हैं कि आप इसका ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऑनलाइन करने से पहले इसके बारे में एक बेसिक इन्फॉर्मेशन बताता हूं मैं। अगर आप Bihar से बिलोंग करते हैं तो आपको पता ही होगा कि Bihar में दो प्रकार का कनेक्शन होता है, एक होता है SBPDCL and एक होता है NBPDCL। SBPDCL का मतलब होता है South Bihar Power Distribution Company Limited and NBPDCL का मतलब होता है North Bihar Power Distribution Company Limited. दोस्तों, अगर आप south bihar से बिलोंग करते हैं तो आपको सिंपली SBPDCL के लिए ऑनलाइन करना है। अगर आप North Bihar से बिलोंग करते हैं तो आपको NBPDCL का ऑनलाइन करना है। तो दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में मैं आपको SBPDCL का ऑनलाइन करके बताऊंगा। तो दोस्तों, दोनों का प्रोसेस लगभग सेम ही है, आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो दोस्तों, इसका ऑनलाइन करने के लिए आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चले आना है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे SBPDCL के ऑफिशियल वेबसाइट पे लैंड कर चुका हूँ। इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप गूगल में सर्च भी कर सकते हैं SBPDCL, तो आपको इस ये लिंक आपको मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा न्यू कनेक्शन का, आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है। अब जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे दो प्रकार का यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा। पहला है न्यू कनेक्शन गाइडलाइंस एंड दूसरा है न्यू सर्विस कनेक्शन। दोस्तों, आपको कनेक्शन से पहले इसके गाइडलाइंस के बारे में जानना है, अगर पढ़ना है तो आप सिंपली फर्स्ट लिंक पे क्लिक करके इसके गाइडलाइंस को पढ़ सकते हैं। अगर आपको गाइडलाइंस के बारे में जानना जरूरी नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा न्यू सर्विस कनेक्शन का, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार का प्रीव्यू ओपन होगा। इसमें आपको सबसे पहले यहाँ पे मांगा जा रहा है मोबाइल नंबर, तो आपका जो भी पर्सनल फोन नंबर है आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद अपने जिला को यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है, जिसे हम डिस्ट्रिक्ट भी बोलते हैं। तो दोस्तों, मोबाइल नंबर एंड आपका जिला सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे आपके फोन में एक ओटीपी जाएगा, आपको उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने ओटीपी को एंटर कर लिया है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा कनेक्शन डिटेल्स का, तो आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है एंड जो एल टी का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। सो दोस्तों, सेकंड में देखेंगे कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऑफ एप्लीकेंट, तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपने नंबर फिल किया था वो यहाँ पे शो होने लगेगा। अगर आपको अपना ईमेल आईडी भी देना है तो सिंपली आप अपना ईमेल आईडी भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अगर आपके पास ईमेल आईडी नहीं तो आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट ऑप्शन है एड्रेस डिटेल्स का, तो आपको इसमें अपना पूरा एड्रेस फिल कर लेना है। मैं आपको जल्दी से एड्रेस फिल करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। सो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पूरा एड्रेस यहाँ पे फिल कर दिया है। एड्रेस फिल करने के बाद नेक्स्ट आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा ब्लॉक का, तो आपको सिंपली यहाँ पे अपना ब्लॉक सिलेक्ट कर लेना है जो भी आपका ब्लॉक है। इसके बाद आपको अपना पंचायत को सिलेक्ट करना है। पंचायत सेलेक्ट करने के बाद पूछा जा रहा है विलेज या वार्ड नंबर, मतलब आपका जो गांव है उसका नाम यहाँ पे फिल कर सिलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट आपका ऑप्शन है डिवीजन, तो आपका जो भी डिवीजन है उसे सिलेक्ट कर लेंगे। एंड उसके बाद एक ऑप्शन है सब डिवीजन का, तो आपका जो भी सब डिवीजन होगा वो भी सिलेक्ट कर लेंगे। एंड नेक्स्ट देखेंगे सेक्शन, तो आपका जो भी सेक्शन होगा आपका एरिया का, आपको सिंपली वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। ये तीनों सिलेक्ट करने के बाद एक ऑप्शन दिखेगा टैरिफ का। अब जैसे टैरिफ वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेगा। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं एंड अपना कनेक्शन ग्रामीण क्षेत्र में लेना चाहते हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे जो सेकंड वाला ऑप्शन है डी एस वन डी का, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद एक ऑप्शन दिखेगा फेस का, आप कितने फेस का लेना चाहते हैं, मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो सिंपली यहाँ पे वन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद लोड में भी आप यहाँ पे वन ही फिल करेंगे। ये सारा डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा चौथा नंबर में एप्लीकेंट डिटेल्स का। एप्लीकेंट डिटेल्स में सबसे पहले उनका नाम पूछा जा रहा है, तो आपका जो भी नाम होगा, आप जिसके नाम से ऑनलाइन कर रहे हैं तो आपको सिंपली उसका नाम फिल कर देना है। एंड नेक्स्ट आपका ऑप्शन है यहाँ पे फादर नेम का या फिर हस्बैंड नेम का। अगर कोई लेडीज है अपने नाम से ऑनलाइन कर रही है तो यहाँ पे अपना हस्बैंड नेम यहाँ पे फिल कर देंगे। एंड अगर कोई जेंट्स है तो यहाँ पे सिंपली अपना फादर नेम फिल कर देंगे। तो यहाँ पे ये दोनों फिल करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है आईडी प्रूफ ऑफ एप्लीकेंट। तो दोस्तों आईडी प्रूफ में यहाँ पे एक ऑप्शन है डॉक्यूमेंट टाइप का, आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है। तो आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ आईडी प्रूफ का यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा। तो आपके पास जो भी आईडी प्रूफ अवेलेबल है, जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन है पासपोर्ट है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, वोटर कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, कोई आईडी कार्ड है गवर्नमेंट द्वारा इशू किया गया वो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं, राशन कार्ड है, बीपीएल है, जो भी आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है आपको सिंपली वो सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे सिंपली आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पास आधार कार्ड अवेलेबल है। तो दोस्तों आधार कार्ड को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आधार कार्ड भी यहाँ पे अपलोड करना है। तो दोस्तों आधार कार्ड अपलोड करने से पहले इसका यहाँ पे जो डिक्लेरेशन लिखा है उसे पढ़ लेंगे। अगर आप जेपीजी में अपना आधार कार्ड को अपलोड करते हैं तो उसका साइज यहाँ पे 500 केबी से कम रखना है। एंड अगर आप पीडीएफ फाइल में यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड करते हैं तो उसका साइज दस हजार केबी से कम रखना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपको आधार कार्ड को सेट कर लेना है। आगे एंड पीछे का दोनों को फोटो खींच के या फिर स्कैन करके सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो दोस्तों अपलोड करने के लिए आपको सिंपली चूज फाइल पे क्लिक करना है। जहाँ भी आपका आधार कार्ड है आपको सिंपली उसे सिलेक्ट करना है, यहाँ पे ओपन करना है। एंड दोस्तों नेक्स्ट आप देखेंगे आपसे पूछा जा रहा है एड्रेस प्रूफ ऑफ एप्लीकेंट। यहाँ पे आपको एड्रेस प्रूफ में भी एक डॉक्यूमेंट देना है। यहाँ पे आप सिंपली क्लिक करेंगे तो आपको सिंपली अगर आपके पास सिर्फ आधार ही कार्ड अवेलेबल है तो सिंपली आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। आधार कार्ड सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना आधार कार्ड का फ्रंट पेज मतलब जो भी पहला पेज होता है उसे यहाँ पे अपलोड कर देना है। एंड दूसरे वाले में यहाँ पे आपको आधार कार्ड का लास्ट वाला पेज यहाँ पे अपलोड कर देना है। सो दोस्तों आधार कार्ड अपलोड करने के बाद आपको सेवेंथ नंबर में एक ऑप्शन दिखेगा फोटो ऑफ एप्लीकेंट, तो आप जिसका भी ऑनलाइन कर रहे हैं उसका फोटो यहाँ पे अपलोड कर देना है। एंड नेक्स्ट आप देखेंगे ऑप्शन है आठवां नंबर में photo of ownership, first page of lease deed, rent agreement and others. तो आपको सिंपली यहाँ पे अपना जमीन का रसीद अपलोड कर देना है या फिर आपके पास रेंट का एग्रीमेंट है तो यहाँ पे वो भी अपलोड कर सकते हैं फर्स्ट पेज वाला। एंड इसमें आपको लास्ट पेज वाला रेंट एग्रीमेंट यहाँ पे अपलोड कर देना है या फिर जो जमीन का रसीद है वो यहाँ पे अपलोड कर देना है। सो दोस्तों आपको ये सारा डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहाँ पे एक लास्ट में ऑप्शन दिखेगा सबमिट का, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे एक ओके का एक ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली इसको भी क्लिक कर देना है। सो दोस्तों जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे आपका ऑनलाइन कंप्लीट हो जाएगा।
यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट नंबर दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है new connection request created with request number is this. So दोस्तों आपको इस नंबर को, इस रिक्वेस्ट नंबर को याद कर लेना है। तो दोस्तों मैं इसका नंबर याद करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, अगर आपको इस कनेक्शन का स्टेटस चेक करना हो तो आपको इस नंबर का जरूरत पड़ेगा। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको इसका स्टेटस भी चेक करके बता देता हूँ कि आप इसका स्टेटस को कैसे चेक कर सकते हैं। इसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको कंप्यूटर ब्राउजर में सर्च करना है हर घर बिजली। आप जैसे हर घर बिजली को सर्च करेंगे आपको आपको इस प्रकार का प्रीव्यू ओपन हो जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे फर्स्ट लिंक जो दिख रहा है हर घर बिजली का, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है इंटर रिक्वेस्ट नंबर। तो दोस्तों जो भी रिक्वेस्ट नंबर जनरेट हुआ था उस टाइम आपको सिंपली उस रिक्वेस्ट नंबर को यहाँ पे टाइप कर लेना है एंड यहाँ पे व्यू स्टेटस के एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पे दो प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है एंड यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन का पूरा डिटेल्स यहाँ शो होने लगा है। तो दोस्तों इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में कुछ दिन टाइम लगता है, हफ्ता से दस दिन लगेगा। एक हफ्ता से दस दिन के अंदर आपके घर में बिजली विभाग की तरफ से कोई आके आपके घर में मीटर को लगा दिया जाएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो देखने के बाद bijli connection लेने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछिएगा मुझसे, मैं आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश करूंगा जहां तक हो सके। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले ताकि आपको इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज रेगुलर मिलते रहे। तो दोस्तों thanks for watching my videos and that's all for today.